अजीब टाइप का जूम आ रहा भाई, अजीब टाइप का है। अले ले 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 ले। तो भाई जैसा कि आपने फरमाइश किया था कि मोटोरोला का जी फिफ्टी फोर व्लॉगिंग के लिए कैसा रहेगा, तो व्लॉगिंग के लिए घर में तो हम बता नहीं सकते कि भाई व्लॉगिंग के लिए ये स्मार्टफोन कैसा रहेगा, इसलिए चलते हैं हम लोग बाहर और बाहर में जो है बहुत सारे शूट वगैरह करके आपको रॉ तरीके से, यानी कि एकदम ऑथेंटिक तरीके से सारा सैंपल आपके सामने हम रख देंगे। आप अपने हिसाब से यहाँ पे जज कर लीजिएगा कि ये जो फुटेज निकल के आ रहा है मोटोरोला का जी फिफ्टी फोर से आपके लिए कितना ज्यादा यूजेबल है। और साथ ही साथ आपको ये भी करना है कि नोटिस करना है बेसिकली कि डायनेमिक रेंज कहाँ पे सबसे ज्यादा बेटर निकल के आ रहा है, डिटेलिंग कैसी निकल के आ रही है, ओवरऑल जो फुटेज निकल के आ रहा है ना कितना ज्यादा अच्छा है या कितना ज्यादा बुरा है इस प्राइस रेंज में। तो सबसे पहले हम आपको यहाँ पे जूम करके दिखा देते हैं कि ये जो स्मार्टफोन है ना, इससे आप कितना एक्स तक जूम कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने जूम करना स्टार्ट कर दिया है और और गया और गया सिक्स एक्स तक आप यहाँ पे जूम कर सकते हो। थोड़ा सा और इसको चेक करते हैं, यहाँ पे सामने बिल्डिंग वगैरह भी है। बिल्डिंग को अगर हम यहाँ पे जूम करते हैं तो देखते हैं कि जूम करने के बाद जो है वीडियो स्टेबल है कि नहीं। बहुत सारे फोन में जो है फुटेज जो है बहुत ज़्यादा हिलता है, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्वालिटी तो उतनी अच्छी नहीं आ रही, बहुत ज़्यादा अजीब सा आ रहा है, लेकिन फुटेज जो है ज़्यादा हिल नहीं रहा है, अच्छे से स्टेबलाइज हो जा रहा है। लेकिन जूम में अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग वगैरह करते हो तो उतना अच्छा क्वालिटी तो नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ स्टेबलाइज फुटेज मिल जाएगा। बाकी एक दो फोटो भी जूम में खींच के दिखा देते हैं आपको, आप देखिए आपको कैसा लगा। और ये एट एक्स पे हम यहाँ पर जूम कर लेते हैं। फोटोज वगैरह अगर आप जूम करके क्लिक करना चाहते हो तो उसमें आपको एट एक्स तक का ऑप्शन दिया गया है, और अगर वीडियोस वगैरह शूट करना चाहते हो जूम में तो सिक्स एक्स तक का आपको ऑप्शन दिया गया है। इसमें जो सेंसर दिया गया, जो प्राइमरी सेंसर है वो फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन सेंसर यहाँ पे दिया गया, जिसमें आपको ओ एस का सपोर्ट दिया गया है। और दूसरा जो सेंसर यहाँ पे दिया गया वो एट मेगापिक्सल का यहाँ पे अल्ट्रा वाइड के लिए दिया गया। और इस, इस प्राइस रेंज में बहुत कम ऐसे स्मार्टफोन होते हैं जिसमें आपको अल्ट्रा वाइड वाला भी सेंसर दिया जाता है, और जो इसका अल्ट्रा वाइड वाला सेंसर है ना, इसमें आपको मैक्रो का भी सपोर्ट दिया गया है और डेप्थ का भी दिया गया है। यानी कि दूसरा वाला जो सेंसर है ना, उससे आप मैक्रो शॉट भी ले सकते हो और यहाँ पे डेप्थ के लिए भी काम आ जाएगा। सबसे यूनिक बात तो हमको ये लगा कि इसमें आप मैक्रो वीडियो भी बना सकते हो, जिसका सैंपल इस टाइप का कुछ।
अब देखिए मोटोरोला का जो जी फिफ्टी फोर है ना, लोगों को व्लॉगिंग के लिए इसलिए ज़्यादा पसंद आ रहा है, लोग इस स्मार्टफोन से व्लॉगिंग इसलिए करना चाहते हैं काहे कि देखिए ये जिस प्राइस में आता है ना, इस प्राइस में बहुत कम ऐसे स्मार्टफोन होता है जिसमें आपको ओ I S का सपोर्ट दिया जाता है, लेकिन इस स्मार्टफोन में आपको ओ I S का सपोर्ट दिया गया है। इसीलिए जो है हम यहाँ पे बाहर निकल के आपको इसलिए दिखा दे रहे हैं कि बहुत से लोग हमको कमेंट में बोल रहे थे कि व्लॉगिंग के लिए ये स्मार्टफोन कैसा रहेगा और व्लॉगिंग इसमें हम कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। तो सिर्फ जुबानी अगर हम आपको बता दें कि व्लॉगिंग के लिए कैसा रहेगा, अच्छा रहेगा, खराब रहेगा, तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा नाइंसाफी हो जाएगा। इसलिए हम बाहर निकल के इस फोन से यहाँ पे वीडियो शूट कर रहे हैं और जिस तरह जिस तरह से आप व्लॉगिंग वगैरह अगर करना चाहते हैं स्मार्टफोन से, उसी तरह से नॉर्मली हम भी यहाँ पे चलते फिरते यहाँ पे रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। जैसा कि अभी आप ये जो फुटेज देख रहे हो वो मैं इसके रियर कैमरा से शूट कर रहा हूँ और सिक्सटी एफ पी एस तक का मैक्सिमम ऑप्शन यहाँ पे दिया गया। अभी देख सकते हैं किस तरह से मैं नॉर्मल वगैरह चल रहा हूँ और कितना ज्यादा स्टेबल फुटेज आपको यहाँ पे मिल रहा है वो आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं। और साथ ही साथ आप ये भी देख सकते हो कि ये स्मार्टफोन को हमने अपने बॉडी से कितना दूर रखा, जिससे आपको ये आइडिया लगेगा कि कितना ज्यादा जो है फ्रेम यहाँ पे कैप्चर करने की कोशिश कर रहा है। अब जहां तक बात है डायनेमिक रेंज के बारे में, कलर के बारे में, डिटेलिंग के बारे में, तो थोड़ा सा फोन को नीचे करके देख लेते हैं, ऊपर करके भी देख लेते हैं, जिससे सूरज देवता की अगर मेरे ऊपर रोशनी पड़ रहा है तो उस कंडीशन में, इस कंडीशन में, डे लाइट कंडीशन में आपको फुटेज यहाँ पे कैसा देखने को मिल रहा है आप यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी यहाँ पे एक बार दौड़ भी लगा लेते हैं, ठीक है, फटाफट से यहाँ पे देख लीजिए कितना तेजी से मैं यहाँ पे दौड़ रहा हूँ। अब वैसे तो लोग यहाँ पे दौड़ के व्लॉगिंग नहीं करते हैं, I know, but यहाँ पे दौड़ने से ना एक अच्छे से इसका ओ I S का टेस्ट हो जाता है। अब ये तो समझ में आया कि भाई पंद्रह हजार में सिर्फ बोल दिया है कि ओ I S दिया गया है, लेकिन सच में इसमें ओ I S है कि नहीं वो तो चेक करने के बाद ही समझ में आता है ना। मोर में अगर आप क्लिक करते हैं तो बहुत सारे फीचर्स भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जैसे कि ड्यूल कैप्चर मोड दिया गया जहाँ पे आप फ्रंट और रियर को एक साथ ऑन करके जो है रिकॉर्डिंग वगैरह कर सकते हो। लेकिन मेरी मानिएगा इस चीज़ को मत यूज़ कीजिएगा क्योंकि क्वालिटी उतना अच्छा नहीं आता है और वीडियो भी उतना ज़्यादा स्टेबल नहीं मिलता है। टैप करते हैं, टैप करने के बाद अगर हम यहाँ पे इस बंदे के ऊपर इस शर्ट का कलर अगर हम हटाना चाहते हैं, ब्लैक एंड व्हाइट करना चाहते हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर हम इसको नीचे करेंगे तो पूरा का पूरा जो कलर जो है हट जाएगा। और उसी तरह से मान लीजिए अगर ग्रीन रंग का कुछ चीज है आपके सामने, अगर उसको रंग अगर आपको हटाना है तो सबसे पहले आपको ग्रीन रंग सेलेक्ट करना पड़ेगा और उसके बाद अगर आप ये बार को नीचे लाते हैं तो ग्रीन रंग भी जो है हट जाएगा। उसी तरह से ये हेलमेट है, हेलमेट का अगर आपको लाल रंग को हटाना है तो आप देखिए ऊपर जाइएगा तो रंग आ जाएगा, नीचे जाएगा तो रंग चला जाएगा। तो अगर आपको अपने जिंदगी में से रंग हटाना है तो ये वाला स्पॉट कलर वाला जो है फीचर आपका काम आ सकता है। अब ये जो फीचर है ना स्पॉट कलर वाला, सिर्फ और सिर्फ फोटो में काम करेगा, वीडियो में काम नहीं करता है। जहां तक बात है इसके सेल्फी कैमरे के बारे में, यानी कि थोपड़े वाले कैमरे के बारे में, तो यहाँ पे आपको सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया, जिसकी क्वालिटी जो है आपको डिसेंट मिल जाता है। वीडियोस वगैरह में भी जो है आप थोड़ा बहुत निकाल पाओगे। अगर लाइटिंग अच्छी है तो खेला कर सकते हो, लेकिन अगर लाइटिंग अच्छी नहीं है तो आपको नॉइज़ देखने को मिलेगा ही मिलेगा।
अभी जो आप ये वीडियो देख रहे हो ये मैं फ्रंट कैमरा से शूट कर रहा हूँ। मान लीजिए आपके पास थोड़ा बहुत लाइटिंग है, एक लाइटिंग इधर है, एक लाइटिंग मेरे सामने है, एक लाइटिंग इधर है। अगर इस टाइप की लाइटिंग कंडीशन है आपके पास तो अगर आपको और, और आपको और आपको यूट्यूब के लिए वीडियो वगैरह बनाना है तो कुछ आपको इस टाइप का क्वालिटी यहाँ पे देखने को मिलेगा। थोड़ा सा अगर आपको उसको थोड़ा सा अगर आपको क्वालिटी इंप्रूव करना है ना तो यहाँ पे टैप करके अगर आप यहाँ पे एक्सपोजर को नीचे करते हैं तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा नॉइज़ आ रहा है, लेकिन ओवरऑल क्वालिटी आपका थोड़ा सा यहाँ पे बेटर मिल जाएगा। तो एक्सपोजर को थोड़ा सा ऊपर नीचे करके देखिएगा, खेला आप यहाँ पे कर सकते हैं, अच्छे क्वालिटी का वीडियोस वगैरह निकाल सकते हो।
अब देखिए अगर बात करें कंक्लूजन के बारे में कि मोटोरोला का जी फिफ्टी फोर व्लॉगिंग के लिए हम लें या नहीं लें, तो थोड़ा सा एक दो मिनट का हमको समय दे दीजिए, हम आपको बता देते हैं। देखिए अभी तक हमने जितना भी इससे टेस्ट वगैरह किया, वीडियो शूट किया, आउटडोर वगैरह निकल गए, तो हमको यही चीज़ समझ में आया कि जब भी आप वीडियोज़ वगैरह शूट करते हो तो कहीं कहीं पे बहुत ज़्यादा ओवर एक्सपोजर वाला आपको फुटेज देखने को मिलेगा और कहीं कहीं पे बहुत ही अच्छा फुटेज यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो एक्सपोजर वाला जो प्रॉब्लम है ना, अगर इसको सॉल्व कर दिया जाए तो मे बी जो है यहाँ पे फुटेज आपको अच्छा देखने को मिल सकता है। और अगर आपका सवाल ये है कि मोटोरोला का जी फिफ्टी फोर व्लॉगिंग के लिए हम ले या नहीं ले इस प्राइस रेंज में, तो अभी बता दे रहे हैं। बाकी जहां तक बात है कलर वगैरह के बारे में, डायनेमिक रेंज के बारे में या फिर ओवरऑल फुटेज के बारे में, तो प्राइस के हिसाब से अगर आप देखते हो, तेरह हजार के हिसाब से देखते हो, तो आपको उतना ज्यादा निराश नहीं करेगा जितना आप सोच रहे हो। बाकी बहुतों का सवाल ये भी है कि भाई मोटोरोला का जी फिफ्टी फोर लें या फिर सैमसंग का एम थर्टी फोर ले व्लॉगिंग के हिसाब से। बेशक मैं मानता हूं कि मोटोरोला का जी फिफ्टी फोर कैमरे के मामले में अभी सुधर रहा है, लेकिन अभी इतना भी नहीं सुधरा है कि सैमसंग को यहाँ पे पछाड़ दे। तो अगर इन दोनों के बीच में अगर आप कंफ्यूज है कैमरा डिपार्टमेंट में और खास करके व्लॉगिंग करना चाहते हैं, तो सैमसंग का एम थर्टी फोर आग बंद करके ले लीजिए, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको वहां पे देखने को मिलेगा। और अगर आपका बजट बहुत ही ज्यादा कम है, यानी कि टाइट है, बारह तेरह हजार के ऊपर नहीं बढ़ सकते, ऑलराउंडर के हिसाब से कोई डिवाइस चाहिए, तब आप यहाँ पे मोटोरोला का जी फिफ्टी फोर ले सकते हो। अगर बजट इंक्रीज कर सकते हो तभी सैमसंग के एम थर्टी फोर की तरफ आप जाइएगा। और खास करके जब आपको व्लॉगिंग करना है, कैमरा आपका पहला प्रेफरेंस है तब, समझ गए ना। और अगर आप समझ गए हो तो हमको भी समझाइए, कैसे, सब्सक्राइब करके समझाइएगा ना। चलिए ठोकिए सब्सक्राइब वाला बटन पे, ऐसे कैसे काम चलिए। फिर से जा रहे थे ना आप लोग, फिर से यही तो हम आपको बोलते हैं, भूल जाते हैं आप लोग। कीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल जरूर रखिएगा।